Hello guys, welcome to our channel. So इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम सीखेंगे कि जो हमारे एलिमेंट्स हैं उनके एटॉमिक नंबर और atomic mass को हम कैसे याद कर सकते हैं, उसकी ट्रिक क्या है। क्लियर? सो हमारे हमने बेसिकली वन टू ट्वेंटी जो हमारे एलिमेंट्स हैं, ट्वेंटी एलिमेंट्स तक हमने उनके एटॉमिक नंबर भी और atomic mass भी क्या करना है, उनके याद रखने हैं। क्लियर? क्योंकि आगे हमें आ, हमें मॉलिक्यूल के मास निकालने हैं, हमें electron proton neutron निकालने हैं, तो हमें उसकी हेल्प मिलेगी। सो एटॉमिक नंबर के साथ साथ हमें atomic mass भी क्या करना है, याद रखना है। क्लियर? ओके। सो और सबसे पहले हमें पता है कि एलिमेंट, यहाँ पे हम एलिमेंट लिखेंगे। किसी भी एलिमेंट को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एक्स से। एलिमेंट के बाद फिर हम लिखेंगे एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर को रिप्रेजेंट करेंगे जेड से, और फिर लिखेंगे हम atomic mass. Atomic mass को रिप्रेजेंट करेंगे हम ए से। क्लियर? ओके। हमें पता है कि सबसे जो फर्स्ट एलिमेंट है, सबसे फर्स्ट एलिमेंट कौन सा है? सबसे फर्स्ट एलिमेंट है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के बाद फिर क्या आएगा? Helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, then silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon. Argon के बाद क्या आएगा? पोटेशियम और then calcium. सो ये हमारे वन टू ट्वेंटी एलिमेंट्स हैं। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium and calcium. तो हमें इनको ऐसे ही याद रखना है, या आप एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो एक दो बार प्रैक्टिस से आपको वन टू ट्वेंटी एलिमेंट्स याद हो जाएंगे। क्लियर? ओके। अब देखो हमें पता है कि जो इनका एटॉमिक नंबर है, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है? वन, हीलियम का टू, लिथियम का three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen और ट्वेंटी। सो ये एलिमेंट्स और साथ में उसका एटॉमिक नंबर। हमें पता है कि जो एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक नंबर तो normal one to natural number की फॉर्म में होता है, वन से चलेगा। जो भी जैसे बेरिलियम है तो बेरिलियम कितना होगा? फोर होगा, मतलब वन टू ट्वेंटी सीरीज में चलेगा ये। ठीक है, इसमें कोई आ, अलग नहीं होंगे, डिफरेंट नहीं होंगे। अब देखो मेन बात है atomic mass की। atomic mass को हमें याद करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। जैसे कहीं कहीं केस में हम ट्वाइस करते हैं, कहीं केस में ट्वाइस से अलग आंसर आता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ थोड़ी सी शॉर्ट ट्रिक निकाली है, उसके बेस पे हम एटॉमिक नंबर से हम atomic mass को क्या करेंगे, याद करेंगे। क्लियर? ओके। सो आपने पूरी अटेंशन देनी है यहाँ पे और इसको सही ध्यान से करना है। देखो जो हाइड्रोजन का जितना एटॉमिक नंबर है उतना ही atomic mass लिखना है। हाइड्रोजन का जितना एटॉमिक नंबर है उतना ही मास।
एक एटॉमिक नंबर है तो atomic mass भी कितना होगा, एक होगा, ठीक है। हीलियम का एटॉमिक नंबर दो है, उसका ट्वाइस कर दो, उसका क्या कर दो, ट्वाइस कर दो, तो atomic mass कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर भी वन है, atomic mass भी कितना होगा, वन होगा। हीलियम का एटॉमिक नंबर जितना होगा, atomic mass क्या कर दोगे, उसको ट्वाइस कर दोगे, क्लियर। एटॉमिक नंबर टू है तो atomic mass कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, क्लियर। यहाँ तक तो चलो ठीक है। अब प्रॉब्लम आती है लिथियम में, कई बार लिथियम, कई बच्चे बोलते हैं लिथियम का सर सिक्स होता है, कई बच्चे बोलते हैं सेवन होता है, ऐसे बेरिलियम का एट होता है या फिर वो नाइन होता है। तब आपने यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो नेक्स्ट थ्री एलिमेंट्स है ना, फ्रॉम लिथियम टू बोरोन, इनका क्या करना है, आपने ट्वाइस प्लस वन करना है, ट्वाइस प्लस वन करना है। जितना एटॉमिक नंबर है उसका ट्वाइस करो, साथ में क्या कर दो, एक ऐड कर दो, ठीक है। एटॉमिक नंबर कितना है, थ्री, तो कितना आएगा, three into two six, six plus one seven. Atomic number कितना है, four, four into two eight plus one nine. Atomic number कितना है, five, five into two ten, ten plus one eleven, ठीक है। तो हाइड्रोजन का सेम है, हीलियम का क्या किया हमने, ट्वाइस कर दिया। नेक्स्ट थ्री का क्या किया हमने, ट्वाइस प्लस वन किया, ठीक है। ट्वाइस करके साथ में क्या कर दिया, एक उसके अंदर ऐड कर दिया। अब नेक्स्ट थ्री का क्या करना है, नेक्स्ट थ्री का जस्ट आपने ट्वाइस करना है। नेक्स्ट थ्री क्या करना है, जस्ट आपने ट्वाइस करना है। कार्बन का सिक्स है तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व, सेवन है तो कितना आएगा, फोर्टीन, एट है तो कितना आएगा, सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है। हाइड्रोजन का सेम रखना है और हीलियम का क्या करना है, ट्वाइस करना है। नेक्स्ट थ्री का क्या करना है आपने, ट्वाइस प्लस वन, और उससे नेक्स्ट थ्री का क्या करना है, जस्ट आपने ट्वाइस करना है, क्लियर, ओके। अब आपने यहाँ पे रूल लगाना है, रूल क्या लगाना है, अब यहाँ पे इवन ऑड रूल चलाएंगे हम यहाँ पे, ठीक है, ओके। इवन अगर वो इवन होगा, इसके बाद अगर इवन है, इवन केस में क्या करोगे, ट्वाइस करोगे। इवन केस में क्या करोगे आप, ट्वाइस करोगे। अगर ओड है तो ओड केस में क्या करोगे आप, ट्वाइस प्लस वन करोगे। अगर इवन है तो इवन केस में जस्ट आप ट्वाइस करोगे। ओड है तो ओड केस में क्या करोगे आप, ट्वाइस प्लस वन करोगे, क्लियर, ओके। फ्लोरीन, फ्लोरीन का नाइन, नाइन क्या है, ओड नंबर है, ओड है तो क्या करोगे, twice plus one, so nine into two eighteen, eighteen plus one nineteen. Neon ten, even है, इवन है तो क्या करोगे, जस्ट ट्वाइस कर दोगे। Sodium eleven, eleven into two twenty two, twenty two plus one twenty three, even है तो क्या आएगा, ट्वेंटी फोर। ओड है तो क्या आएगा, ट्वाइस प्लस वन, इवन है तो ट्वाइस, ओड है तो क्या आएगा, ट्वाइस प्लस वन आएगा, इवन है तो क्या आएगा, ट्वाइस आएगा, ठीक है, ओके। अब क्लोरीन, क्लोरीन का थोड़ा आपने याद रखना है, क्लोरीन कितना है, सेवनटीन है, तो ये ओड नंबर है, तो सेवनटीन इंटू टू कितना आएगा, थर्टी फोर, प्लस वन कितना होगा, थर्टी फाइव हो गया। बट आपने यहाँ पे इसका करना है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ये थोड़ी सी एक्सेप्शन आपने याद रखनी है क्लोरीन की और आर्गन की। आर्गन का कितना है, eighteen into two thirty six, but इसका एक्सेप्शनली बहुत हाई होता है, that is forty. तो क्लोरीन और आर्गन आपने इसमें याद रखने हैं। क्लोरीन का थर्टी फाइव आना चाहिए, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव आएगा, और आर्गन का एक्सेप्शनली हाई होता है, एट फोर्टी होता है इसका, ठीक है। नेक्स्ट है पोटेशियम, पोटेशियम ओड नंबर है तो कितना आएगा, twice plus one, so nineteen into two thirty eight plus one thirty nine.
ठीक है, कैल्शियम का कितना आएगा? फोर्टी आएगा। ठीक है, सो बाकी सारी सीरीज सेम है। फर्स्ट का क्या करोगे? हाइड्रोजन का सेम करोगे, हीलियम का क्या कर दोगे आप? ट्वाइस कर दोगे। ठीक है, नेक्स्ट थ्री का क्या करोगे? ट्वाइस प्लस वन, उससे नेक्स्ट थ्री का क्या करोगे आप? ट्वाइस करोगे। फिर आपने इवन ऑड रूल लगाना है। इवन में क्या करना है आपने? ट्वाइस करना है। ऑड में क्या करना है? ट्वाइस प्लस वन करना है। एक्सेप्शन दो याद रखने, क्लोरीन और आर्गन। क्लोरीन का थर्टी फाइव आना चाहिए, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव आएगा। आर्गन का क्या है? आर्गन का एटीन एटॉमिक नंबर है, but due to its exceptional जो इसका atomic mass होगा वो कितना होगा? फोर्टी होगा यहाँ पे। क्लियर? सो यहाँ से हमें uh, जो एलिमेंट्स है एलिमेंट्स भी याद हो जाएंगे और उनके जो एटॉमिक नंबर है एटॉमिक नंबर भी क्या कर लेंगे हम यहाँ पे याद कर लेंगे। क्लियर? तो ट्रिक मैंने आपको बता दी है कि वन टू ट्वेंटी तक कैसे काम करेगी ये। ठीक है, तो आपने ट्वाइस ट्वाइस प्लस वन बस यही रूल लगाना है। इसके बेस पे आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हो। क्लियर? ओके, अब जो मेन है, मेन है कि हमें हमें यहाँ पे फाइंड आउट करने हैं number of electron, proton and neutron. हमें क्या करना है? Find number of electron, proton and neutron. हमें क्या करना है? electron, proton और neutron को फाइंड आउट करना है। क्लियर? ओके, अब देखो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमें पता है कि जो कोई भी एलिमेंट है, मैंने कहा कि किसी भी एलिमेंट को एक्स से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो रिप्रेजेंटेशन ऑफ एलिमेंट, किसी भी एलिमेंट को हम एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, और जब हम उसको एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पे क्या आता है? जेड आता है। जेड मतलब उसका atomic number आएगा और यहाँ पर क्या आएगा? atomic mass आएगा। यहाँ पे एटॉमिक नंबर आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? atomic mass आएगा। ये किसी भी एलिमेंट को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। जैसे अगर मैं बोलूँ कि सोडियम को रिप्रेजेंट करो, सोडियम लिख दिया आपने सिंबल, एटॉमिक नंबर यहाँ लिखना है और atomic mass यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे इलेवन और यहाँ पे क्या आ गया? ट्वेंटी थ्री आ गया। मैं बोल रहा हूँ कि चलो आप रिप्रेजेंट करके दिखाओ मेरे को ऑक्सीजन को। सो यहाँ पे उसका एटॉमिक नंबर और यहाँ पे उसका atomic mass. फॉस्फोरस को रिप्रेजेंट करो, एटॉमिक नंबर, यहाँ पे उसका atomic mass. आर्गन को रिप्रेजेंट करो, यहाँ पे उसका एटॉमिक नंबर और यहाँ पे उसका atomic mass. कैल्शियम को रिप्रेजेंट करो, यहाँ पे एटॉमिक नंबर, यहाँ पे उसका atomic mass. पोटेशियम को रिप्रेजेंट करो, यहाँ पे एटॉमिक नंबर, यहाँ पे atomic mass. ठीक है, तो ऐसे ही आपने करना है। नीचे क्या करोगे आप, तो यहाँ पे उसका एटॉमिक नंबर आएगा और यहाँ पर क्या आएगा? atomic mass आएगा। क्लियर? तो ऐसे आप किसी भी एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर सकते हो। आ, कोई एलिमेंट उसका सिंबल, नीचे क्या आएगा उसका एटॉमिक नंबर और ऊपर क्या आएगा? atomic mass आएगा। क्लियर? ओके, अब देखो हमें क्या फाइंड आउट करने हैं, हमें फाइंड आउट करने हैं electron, proton and neutron find out करने हैं। हमें क्या फाइंड आउट करने हैं? Electron, proton and neutron. हमें electron, proton, neutron को फाइंड आउट करना है। क्लियर?
अब देखो कोई भी एलिमेंट का हमने उसको कैसे रिप्रेजेंट किया, एक्स यहाँ पे जेड और यहाँ पर ए, यहाँ पर एक्स और यहाँ पर जेड और यहाँ पे ए। हमें पता है कि कोई भी एटम है सेंटर में क्या होता है, उसका न्यूक्लियस होता है। सेंटर में क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, ठीक है। और बाहर क्या होते हैं, electron रिवॉल्व करते हैं, बाहर क्या करते हैं, electron रिवॉल्व करते हैं। वैसे जो पाथ है वो सर्कुलर नहीं होता, एलिप्टिकल होता है वो। और ये हमारा न्यूक्लियस है। और हमें पता है कि न्यूक्लियस के अंदर क्या क्या होता है, न्यूक्लियस के अंदर होते हैं proton प्लस neutron. न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, proton प्लस neutron होते हैं। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, proton प्लस न्यूट्रॉन्स होते हैं, क्लियर। और जो electron electron बाहर क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं, बाहर electron क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। ये हमने, हमें सबको अच्छे से पता है, बाहर electron क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं, क्लियर। अब देखो कोई भी एटम का मास है ना, किसी भी एटम का मास है, मैं करूँगी एटम इतना हैवी है, तो सारा का सारा मास ना उसके न्यूक्लियस की वजह से होता है। जो सारा का सारा मास है वो उसके न्यूक्लियस की वजह से होता है, क्योंकि जो electron electron का मास बहुत ज़्यादा कम होता है as compare to proton and neutron, clear. तो जो एटम का जो मास है वो एक न्यूक्लियस की वजह से होता है, ठीक है। अब मैंने यहाँ बात करी atomic mass, तो ये, ये atomic mass होगा किसकी वजह से होगा, ये न्यूक्लियस की वजह से होगा। किसकी वजह से होगा, ये न्यूक्लियस की वजह से होगा ये, क्लियर, ओके। अब जो हमारा atomic mass होता है ना, atomic mass, atomic mass माने ए, वो क्या होगा, वो proton और neutron का सम होगा। वो proton और neutron का क्या होगा, वो सम होगा। वो जो भी हमारा atomic mass है वो proton का और neutron का क्या होगा, वो सम होगा। अब जो हमारा Z है, Z होता है हमारा एटॉमिक नंबर, और एटॉमिक नंबर हमें नंबर ऑफ proton को रिप्रेजेंट करता है। जो हमारा एटॉमिक नंबर है वो नंबर ऑफ proton को रिप्रेजेंट करता है। तो ये क्या आ गया हमारा नंबर ऑफ proton आ गया Z, clear है, ओके। अब देखो अगर हमें Z पता है proton है, और हमें अगर नंबर ऑफ neutron निकालना है तो नंबर ऑफ neutron कैसे निकलेंगे। देखो Z is equal to P आ गया, अगर हम इसको यहाँ पुट करें तो क्या आ गया, A is equal to Z plus N, A is equal to Z, हमें पता है कि नंबर ऑफ proton है, तो नंबर ऑफ proton की जगह हमें Z value put कर दी है। तो neutron हमारे कैसे आएंगे, neutron आएंगे हमारे A minus Z, neutron क्या आ जाएंगे हमारे A minus Z आ जाएंगे। तो हमने यहाँ पे देखा कि अगर हमें नंबर ऑफ proton बताने हैं तो जितनी उसकी Z value है वो क्या होंगे, नंबर ऑफ proton होंगे। बट अगर हमें नंबर ऑफ neutron बताने हैं तो क्या करना है, आपने atomic mass में से एटॉमिक नंबर को माइनस कर देना है, ए माइनस जेड करना है, तो क्या आ जाएंगे, नंबर ऑफ neutron हमारे पास आ जाएंगे, क्लियर, ओके। और अब आप बोलोगे कि सर electron कैसे फाइंड आउट करें। देखो electron को फाइंड आउट करने के दो तरीके हैं। अगर न्यूट्रल है, In case of neutral, neutral के केस में क्या होगा, जितने हमारे proton है ना उतने ही हमारे क्या होंगे, electron होंगे। देखो electron के ऊपर हमें पता है कि नेगेटिव चार्ज होता है, proton के ऊपर क्या चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। तो अगर कोई एटम न्यूट्रल है मतलब उसका ऊपर नेट चार्ज क्या है, जीरो है, that means उतना ही उसके अंदर नेगेटिव चार्ज है, उतना ही उसके अंदर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। तो अगर हमारा कोई न्यूट्रल है तो उसके केस में proton और electron दोनों ही क्या होंगे, इक्वल होंगे। क्लियर? ओके, चलो इसके एग्जांपल से करते हैं एक बार। मैंने ले लिया लिथियम, पहले लिथियम को रिप्रेजेंट करना है, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे क्या आएगा, सेवन आएगा। ठीक है, अब मैं आपसे पूछूंगा कि बताओ इसकी जेड वैल्यू कितनी है, जेड वैल्यू आप बताओगे कि थ्री है, ए वैल्यू कितनी है, ए वैल्यू कितनी है इसकी, सेवन है। अब मैं पूछ रहा हूँ कि नंबर ऑफ proton कितने हैं, तो आपको पता है कि नंबर ऑफ proton कितने हैं, जितनी उसकी जेड वैल्यू है, तो कितनी है वो, थ्री है, जितनी उसकी जेड वैल्यू कितनी है वो थ्री है। ओके, अब मैं पूछ रहा हूँ कि नंबर ऑफ neutron बताओ, तो आप बोलोगे सर ए में से जेड को क्या कर दो, माइनस कर दो, तो सेवन माइनस थ्री करूँगा तो कितना आएगा, फोर आएगा। सेवन माइनस थ्री करूँगा तो कितना आएगा, फोर आएगा। अब हमें निकालना है नंबर ऑफ electron. क्लियर? अब देखो क्या ये लिथियम न्यूट्रल है, न्यूट्रल है, मैंने इसके साथ कोई चार्ज लिखा है, नहीं लिखा, तो जितने proton उतने ही electron, जितने proton उतने ही electron. पहले हम न्यूट्रल स्पीसीज का करेंगे, एक बार हम न्यूट्रल स्पीसीज का सारा कर लेंगे, then उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम फिर चार्ज स्पीसीज के बारे में बात करेंगे। ठीक है, ओके। नेक्स्ट, जैसे अगर हम सोडियम की बात करें, सोडियम की हमें पता है कि जेड वैल्यू कितनी है, इलेवन, ए वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी थ्री है। proton कितने आएंगे, जितनी उसकी Z value that is eleven. Neutron कितने आएंगे, neutron के केस में क्या करना है आपने, ए माइनस जेड करना है, सो ट्वेंटी थ्री माइनस इलेवन कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया। electron, क्योंकि सोडियम हमारा न्यूट्रल है तो जितने proton उतने ही electron, जितने proton उतने ही electron. तो आपने ऐसे ही करना है। और एग्जांपल्स करते हैं कुछ। लेट से कि अगर हम बात करें ऑक्सीजन की बात करते हैं, एट और सिक्सटीन, हमें पता है कि इसकी जेड वैल्यू कितनी है, ए एट है, ए वैल्यू कितनी है, सिक्सटीन है। तो हमें पता है कि नंबर ऑफ proton जितनी उसकी Z value that is eight, A value number of neutron कैसे निकलेंगे, ए माइनस से क्या कर दो, जेड को माइनस कर दो, तो सिक्सटीन माइनस एट, एट आ गया। electron, क्योंकि ऑक्सीजन हमारा न्यूट्रल है तो जितने proton होंगे उतने ही कितने क्या होंगे, electron होंगे, तो एट आ गया हमारे पास। ठीक है, ऐसे अगर हम बात करें यहाँ पे नाइट्रोजन की, हमें पता है कि जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है, carbon nitrogen seven, seven into two fourteen plus one fifteen, sorry seven into two fourteen, next three में ट्वाइस था ना। ओके, <clears throat> जेड वैल्यू कितनी है इसकी, सेवन है, ए वैल्यू कितनी है इसकी, फोर्टीन है। नंबर ऑफ proton कैसे निकालोगे, जितनी उसकी जेड वैल्यू है, कितनी है वो, सेवन है। neutron कैसे निकालोगे, ए माइनस जेड कर दोगे, सो फोर्टीन माइनस सेवन करोगे तो कितना आएगा, सेवन आएगा।
electron कैसे निकालोगे? क्योंकि neutron जो नाइट्रोजन है हमारा वो न्यूट्रल है, तो जितनी उसकी जितने उसके अंदर नंबर ऑफ proton है उतने उसके अंदर नंबर ऑफ क्या होंगे, electron होंगे। क्लियर? तो ऐसे ही हमने क्या करना है, electron proton neutron को फाइंड आउट करना है। क्लियर? एक दो एग्जाम्पल्स और कर लेते हैं। जैसे आ, हमारे पास कैल्शियम है ट्वेंटी फोर्टी, और जेड कितना है इसका, ट्वेंटी है, ए कितना है इसका, फोर्टी है। अगर मैं पूछूं नंबर ऑफ proton कितने हैं, तो नंबर ऑफ proton कितने होंगे, जितने उसकी जेड वैल्यू है, कितनी है वो, ट्वेंटी है। Number of neutron A minus Z, so forty minus twenty कर दो, कितना आएगा, ट्वेंटी आ जाएगा। ठीक है, और electron कैसे निकलेंगे, electron निकलेंगे आपके, क्योंकि कैल्शियम हमारा न्यूट्रल है तो जितने हमारे proton होंगे उतने ही क्या होंगे, हमारे electron होंगे। क्लियर? ओके, सो एक दो एग्जांपल और करते हैं। लेट्स से कि अगर हम बात करें यहाँ पे फॉस्फोरस करते हैं, फॉस्फोरस का एटॉमिक नंबर कितना है, फिफ्टीन, ओड है तो क्या करोगे, ट्वाइस प्लस वन कर दोगे। ठीक है, जेड वैल्यू कितनी है, फिफ्टीन, ए वैल्यू कितनी है इसकी, thirty one. Number of proton जितनी उसकी जेड वैल्यू है that is fifteen. Number of neutron A minus Z, तो थर्टी वन माइनस फिफ्टीन कितना आ गया, सिक्सटीन आ गया। Electron, क्योंकि फॉस्फोरस हमारा न्यूट्रल है तो जितने proton उतने ही electron, जितने proton उतने ही क्या आएंगे हमारे electron आएंगे। तो ऐसे हमें सारों को कैलकुलेट कर सकते हैं हम। ठीक है, तो आपने जो भी वन टू ट्वेंटी एलिमेंट्स हैं उसकी आपने पूरी टेबल बनानी है और सभी के क्या करना है, आपने कैलकुलेट करने हैं electron, proton and neutron. Clear? Okay, अब हम बात करेंगे चार्ज स्पीसीज की। अब हम बात करेंगे चार्ज स्पीसीज की। क्लियर? ओके, चार्ज स्पीसीज के इसमें हमें क्या करना है, लेट्स से कि जैसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, चलो एक एग्जांपल लेता हूँ मैं, सोडियम की बात करता हूँ। पहले मैंने सोडियम लिया, मैंने यहाँ पे लिख दिया एन ए पॉजिटिव। आपको मैं एग्जांपल से समझाता हूँ। यहाँ पे मैंने लिख दिया यहाँ पे एन ए पॉजिटिव, इलेवन और ट्वेंटी थ्री, इलेवन और ट्वेंटी थ्री। ठीक है, चलो जी, अब देखो सबसे पहले निकालते हैं इसकी जेड वैल्यू कितनी है, इसकी इलेवन है, ए वैल्यू कितनी है वो ट्वेंटी थ्री है। यहाँ पे भी सेम रहेगा, जेड वैल्यू कितनी है इलेवन है और ए वैल्यू कितनी है इसकी ट्वेंटी थ्री है। ठीक है, अब देखो, अब देखो हमने किया था कि जो हमारा, जैसे electron और जो सॉरी जो हमारे proton और neutron है वो कहाँ पे होते हैं, वो न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, और electron कहाँ करते हैं, बाहर रिवॉल्व करते हैं। तो जो कि हमारे proton और neutron हमारे न्यूक्लियस के अंदर होते हैं तो हम उसको चेंज नहीं कर सकते, जितने हैं इनिशियली वो उतने ही रहेंगे। जो हमारे proton neutron है वो न्यूक्लियस के अंदर होते हैं तो हम उसको चेंज नहीं कर सकते, वो जितने इनिशियली हैं वो उतने ही रहेंगे, उसमें कभी चेंज नहीं आएंगे। ठीक है, हम जो चेंज कर सकते हैं हमारे हाथ में जो है वो है नंबर ऑफ electron, हम उसको चेंज कर सकते हैं, हम नंबर ऑफ electron को कम ज़्यादा कर सकते हैं। कम ज़्यादा करेंगे उसी के अकॉर्डिंग क्या आएगा हमारे, उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा या फिर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। ठीक है, तो जितने हमारे proton हैं उतने ही proton रहेंगे, जितने हमारे neutron हैं उतने ही क्या रहेंगे, हमारे neutron रहेंगे, ठीक है। तो proton कितने हैं इसके अंदर, इलेवन है, क्योंकि जेड वैल्यू कितनी है इसकी, इलेवन है। neutron कितने हैं, ए माइनस क्या कर दोगे, जेड कर दोगे, सो ट्वेंटी थ्री माइनस इलेवन कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया। अब इसके अंदर इलेवन proton और ट्वेल्व neutron, तो यहाँ पर भी जो हमारे proton है वो इलेवन रहेंगे और जो neutron है वो कितने रहेंगे हमारे, ट्वेल्व रहेंगे। क्लियर, ओके। अब यहाँ पे जो नंबर ऑफ electron है, क्योंकि ये न्यूट्रल है तो जितने proton उतने ही electron है, जितने proton उतने ही क्या आएंगे, electron आएंगे, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे जो नंबर ऑफ electron है, देखो अगर देखो पहले यहाँ पे क्या था, अगर हम यहाँ पे बात करें, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे इलेवन ही proton और इलेवन ही क्या थे, electron थे, मतलब इलेवन ही हमारा पॉजिटिव चार्ज और इलेवन ही हमारा नेगेटिव चार्ज। तो ओवरऑल कर, करके नेट जो हमारा नेट चार्ज आया था वो क्या आया था, जीरो आया था। बट अब की बार यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज है, अब की बार यहाँ पे क्या है, एक पॉजिटिव चार्ज है। देखो पॉजिटिव चार्ज लाने के दो तरीके हैं, पॉजिटिव चार्ज लाने के क्या है, दो तरीके हैं। एक तो तरीका है कि अगर हम पॉजिटिव चार्ज को बढ़ा दें और नेगेटिव चार्ज उतना रखें तब भी क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। एक तरीका कि पॉजिटिव चार्ज को हम उतना ही रखें और नेगेटिव चार्ज को क्या कर दें, कम कर दें, तब भी हमारे पास क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। पर मैंने आपको ये अभी बताया कि पॉजिटिव चार्ज तो क्या है, नंबर ऑफ proton है, तो उसको हम कम ज़्यादा नहीं कर सकते। हम कम ज़्यादा क्या कर सकते हैं, नंबर ऑफ electron कर सकते हैं। क्लियर। तो ये केस क्या है, ये केस पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल क्या है, पॉसिबल ये है कि अगर हम एक electron को कम कर दें तो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा उसके ऊपर, क्योंकि नेगेटिव चार्ज तो हो गया टेन और पॉजिटिव चार्ज हो गया इलेवन, तो ऑब्वियसली एक प्लस वन आ गया वहाँ पे। क्लियर। सो यहाँ पे electron कितने हैं, यहाँ पे electron है टेन, यहाँ पे electron कितने हैं, यहाँ पे electron है टेन। अब आपको मैं थोड़ी शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ आपने क्या करना है, और मैं और एग्जांपल लेता हूँ। Let's say कि अगर हम बात करें एफ नेगेटिव की, पहले मैं नॉर्मल एफ लिखता हूँ, सॉरी यहाँ पे आ, पहले मैं नॉर्मल एफ लिखता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ एफ नेगेटिव। एफ हमें पता है कि नाइन नाइनटीन, नाइन और नाइनटीन, जेड कितना है नाइन, ए कितना है इसका नाइनटीन है, ठीक है। और इसके अंदर अगर हम नंबर ऑफ proton कितने आएंगे, जितने उसकी जेड वैल्यू है that is nine, neutron कितने आएंगे A minus Z, so nineteen minus nine that is ten. Electron, अब क्योंकि ये फ्लोरीन न्यूट्रल है तो जितने proton उतने ही electron, जितने proton उतने ही electron. यहाँ पे भी जेड हमारा कितना है नाइन और ए की वैल्यू कितनी है हमारी नाइनटीन है। proton और electron तो उतने ही रहेंगे, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। चेंज किसको कर सकते हैं, सिर्फ नंबर ऑफ electron को, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज है, एक नेगेटिव चार्ज कैसे आएगा? जब एक electron ज़्यादा हो जाएगा। एक नेगेटिव चार्ज कैसे आएगा? जब एक electron क्या होगा? ज़्यादा होगा। क्लियर है ना? एक electron क्या होगा? ज़्यादा होगा। यहाँ पे कितने electron थे? नाइन थे, और यहाँ पे electron कितने हो जाएंगे फिर? टेन हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे नाइन तो क्या है? पॉजिटिव चार्ज है, और टेन क्या हो गया? नेगेटिव चार्ज हो गया। तो अल्टीमेटली आंसर क्या आएगा हमारा? माइनस वन आएगा। क्लियर है? ओके, तो मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ। देखो यहाँ पे दोनों में देखने में हमें क्या दिख रहा है, जब उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज था तब हमने electron क्या कर दिया था? एक कम कर दिया था। जब उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज था तब electron क्या कर दिया था हमने? एक कम कर दिया था। यहाँ पे इलेवन है, यहाँ पे टेन है। जब इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आया तब हमने एक electron क्या कर दिया? बढ़ा दिया। जब नेगेटिव चार्ज आया तब electron क्या कर दिया हमने? एक इंक्रीज कर दिया। ठीक है, तो यही करना है कि अगर उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो जितना पॉजिटिव चार्ज है उतने ही नंबर ऑफ electron क्या कर दो? कम कर दो। जितना पॉजिटिव चार्ज है उतने ही नंबर ऑफ electron क्या कर दो? कम कर दो। अगर उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है तो उतने ही नंबर ऑफ electron क्या कर दो? इंक्रीज कर दो। उतने ही नंबर ऑफ electron क्या कर दो? इंक्रीज कर दो। जैसे मैं X Z A, let से कि इसके ऊपर एन पॉजिटिव चार्ज है, इसके ऊपर एन क्या है? पॉजिटिव चार्ज है। ठीक है, एक केस लिया मैंने, इसके ऊपर एन क्या है? नेगेटिव चार्ज है। तो proton कितने आएंगे? जितने उसका जेड है। neutron कितने आएंगे? ए माइनस जेड। यहाँ पर भी proton कितने आएंगे? जितना उसका जेड है, और neutron कितने आएंगे? ए माइनस जेड। Electron कितने होंगे यहाँ, क्योंकि ये इसके ऊपर क्या है? पॉजिटिव चार्ज है, तो जेड में से एन माइनस कर दो। जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही क्या करना आपने? माइनस कर देना है। ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है तो electron के लिए क्या करोगे आप? उसके अंदर प्लस कर दोगे। उसके अंदर क्या कर दोगे आप? प्लस कर दोगे। ठीक है, और एग्जांपल करते हैं, जैसे ओ टू नेगेटिव है, ओ टू नेगेटिव, हमें पता है इसका एटॉमिक नंबर एट है, atomic mass सिक्सटीन है, जेड कितना है इसका? एट है, ए कितना है इसका? सिक्सटीन है। ठीक है, ओके, नंबर ऑफ अगर हम proton की बात करें तो जितने उसके जेड है एट, नंबर ऑफ neutron की बात करें A minus Z, sixteen minus eight, eight. Electron की बात करें, अब इसके ऊपर टू नेगेटिव चार्ज है तो पहले लिखो नंबर ऑफ proton, पहले लिखो नंबर ऑफ proton, अब माइनस चार्ज है तो प्लस कर दो, कितना आ गया? टेन आ गया। तो ऐसे आपने करना है, जितना नेगेटिव चार्ज है उतना ही प्लस कर दो, नंबर ऑफ proton में जितना उतने ही ऐड कर दो, electron आ जाएंगे। अगर उसके पास पॉजिटिव चार्ज है तो उतने ही क्या कर दो, उसमें से माइनस कर दो। जैसे M G two positive twelve और ट्वेंटी फोर, जेड कितना है? ट्वेल्व, ए कितना है इसका? ट्वेंटी फोर, proton कितने आएंगे? जितना उसका जेड है ट्वेल्व, neutron कितने आएंगे? A minus Z, twenty four minus twelve that is twelve. Electron, electron के लिए क्या करना है आपने? पहले लिखो नंबर ऑफ proton, अब पॉजिटिव चार्ज है तो क्या कर दो, माइनस कर दो। कितना पॉजिटिव चार्ज है, टू पॉजिटिव चार्ज, दो electron क्या कर दो, माइनस कर दो, टेन आ गए यहाँ पे, ठीक है। तो आपने ऐसे करना है, अगर पॉजिटिव चार्ज है तो आपने क्या करना है, माइनस करना है। अगर उसके पास नेगेटिव चार्ज है तो अब आपने क्या करना है, उसको प्लस करना है। क्लियर है। सो आपने उसके बाद कुछ क्वेश्चंस करने हैं। फर्स्ट तो आपने क्या करना है, आपने आ, सभी के पहले न्यूट्रल के सबके electron proton neutron find out करने हैं। एक बार आप न्यूट्रल कर लो, उसके बाद आप क्या करोगे, फिर आपके जो केटायन और एनायन के बारे में बात करोगे, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बारे में, ठीक है। सो आपने H पॉजिटिव का निकालना है, लिथियम पॉजिटिव का निकालना है, beryllium two positive, nitrogen three negative, oxygen two negative, F negative, Na positive, Mg two positive, aluminium three positive, silicon four positive, phosphorus three positive, sulphur two negative, chlorine negative, potassium positive और कैल्शियम टू पॉजिटिव। आपने इनके number of electron proton neutron क्या करना है, आपने फाइंड आउट करना है। क्लियर।